Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, एंजल वन पे मैं 10 मई को वीडियो अपलोड किया था कि हम लोगों को 13 मई में 13 मई के बाद जो मैं पोजीशन लेवल्स दिया हूँ, कहीं पर भी ये वाले एंट्री लेवल्स दिखे आपको एंट्री लेना है। आपको कुछ भी डाउट है कि मैं एनालिसिस दिया हूँ, बाइंग दिया हूँ या सेलिंग दिया हूँ, क्या दिया हूँ, कुछ भी डाउट है, ठीक है, तो दोस्तों ट्रस्ट मेरे पे आपको आने के लिए आप इस वाले वीडियो को देखिए, एंजल वन, जहाँ पे मैं बताया कि 2470 से लेके 2440 के इन बिटवीन हम लोगों को स्टॉक में एंट्री लेना है। तो स्टॉक ये टेंथ में है, थर्टीन्थ मई के लिए वीडियो अपलोड किया था। थर्टीन्थ मई का जो स्टॉक का लो है 2407 है, ठीक है। हमारा एंट्री कहाँ पे है, 2470 से लेके 2440, इसका मतलब हमारा हो गया स्टॉक में एंट्री। एंट्री में शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेड ये था, विथ ट्रेलिंग टारगेट्स ये थे, विथ ट्रेलिंग टारगेट्स ये थे। विदाउट एनी ट्रेलिंग एसएल हम लोगों का यहाँ पे अभी प्रॉफिट बुकिंग बैठा हुआ है। एंड मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आपको लग रहा है कि 2750 का लेवल ब्रेक होते हुए नीचे कहीं पर भी कैंडल क्लोज कर रहा है तो आप स्टॉक में से निकल सकते हैं। तो अभी आप यहाँ पे देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप यहाँ पे देखिए स्टॉक में हमारा एंट्री कहाँ पे हुआ, 2470 माइनस 2750। मैं स्टॉक में कितने परसेंट का प्रॉफिट बुकिंग दे चुका हूँ, 12.2% का प्रॉफिट बुकिंग मैं स्टॉक में दे चुका हूँ। 12.2% का मैं प्रॉफिट बुकिंग दे चुका हूँ। कितने दिन में, 7 डेज़ के अंदर, ठीक है। अब इसीलिए मैं सजेस्ट कर रहा हूँ कि अगर स्टॉक 2750 का लेवल ब्रेक होता हुआ दिखा, आप स्टॉक में से एग्जिट करिए। क्यों एग्जिट करिए? क्योंकि अभी स्टॉक 2756 पे है एंड स्टॉक में इंट्राडे करेक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है डायरेक्ट ट्रेंड में, तो इंट्राडे करेक्शन भी हम लोगों को स्टॉक के अंदर लेके चलना पड़ेगा। अगर यहाँ पे हाई देखेंगे 2884 का लेवल हम लोगों को देखने को मिला एंजल वन में। अगर यहाँ पे स्टॉक के अंदर अगर हम लोगों को लेवल मिल जाते हैं अपने बेसिस पे 2900, तो कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग में हम लोग सैटरडे मार्केट में जब थोड़ा बहुत सेशन स्टार्ट था उसके अंदर कंप्लीट निकल जाते, पर यहाँ पे वो लेवल हम लोगों को देखने को नहीं मिले। तो इसीलिए मेरा सजेशन है 2750 से लेके अगर स्टॉक नीचे जा रहा है तो आप कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग करो, वरना मैं सजेस्ट करता हूँ स्टॉक के अंदर 2900 तक आप होल्ड कर सकते हैं। दोस्तों यही था मेरा अपडेट एंजल वन पे नेक्स्ट टारगेट्स के लिए। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.